शीर्षक रहस्यमय रात्रि। प्रारंभ होते ही और वक्त बीतता जाता है। हर क्षण पर संदेह से भरी एक जीवंत रात्रि में एक गांव में एक राजा और रानी थे। एक बार उस रात्रि में गांव में एक अनूठी घटना हुई। राजा और रानी का मनोबल या बेहतरीन नहीं रहता कहीं, क्योंकि उस रात्रि में अनगिनत संभाषण होते हैं। एक और गोपनीय घटना रात्रि के अंत में होती है, जिसके कारण गांव वाले कुछ भी समझ नहीं पा रहे हैं। पहले ही संध्या में गांव में एक साधु आता है और राजा रानी को एक विशेष उपदेश देता है। जीवन में हमेशा आश्चर्यमयी बना रहो और अपनी असली महत्वपूर्णता को समझो। साधु का उपदेश आवाज और विचारों का सही तरीके से उपयोग करके गांव वालों को उस रात्रि के रहस्य को समझने का आदान प्रदान करता है। एक रात गांव में एक संजीवनी वृक्ष उगता है, जिसका फल आश्चर्यजनक और रोग निरोगी करणीय है। इस रहस्य को गांव वालों को एक ही रात में बताने के लिए साधु ने कहा है। राजा और रानी एक संध्या में वह वृक्ष के पास जाते हैं और साधु का उपदेश सुनते हैं, गांव के रहस्य को सुधारने के लिए इस संजीवनी वृक्ष का उपयोग करो, और उसका बयान शुरू होता है। गांव के राजा और रानी सब कुछ करते हैं, लेकिन रहस्य को सीधे पकड़ने की आवश्यकता है। एक महत्वपूर्ण पल के साथ शुरू हुई अद्वितीयता और आश्चर्य की यात्रा। इस रहस्यमय रात्रि में गांव में सुधार होता है और इस उपशीर्षक रहस्यमय रात्रि ने इसे अत्यंत कठिनाई से छोड़ दिया है।